जी नाज़रीन, मैं हूँ Khalid Butt और आप देख रहे हैं फोर एक्सक्लूसिव का लाइव show. नाज़रीन, मुझे ये शिकायत काफ़ी सुनने को मिलती है कि हम सदर साहब को अपने shows में या अपने चैनल पे ज़्यादा रखते हैं और वज़ीर आज़म साहब थोड़े से इग्नोर हैं। वैसे उनको काफ़ी इग्नोर किया जा रहा है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस तरह का कुछ ना हो। आज हमारे show में वज़ीर आज़म साहब तशरीफ़ रखते हैं, उनसे काफ़ी बातें करेंगे। ऑफ कोर्स आपकी इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़रूरी है। अस्सलाम वालेकुम।
Hi dude.
आप Shaukat Aziz साहब, थोड़ा सा जानना चाहूँगा कि आपकी पुरानी ज़िंदगी में जब आप एक banker थे और अब आप माशाअल्लाह वज़ीर आज़म हैं, क्या डिफरेंस है?
बैंकिंग की नौकरी में और प्राइम मिनिस्ट्री की नौकरी में कोई ख़ास फ़र्क नहीं है। बैंकिंग की नौकरी में भी बॉस यकम को पे दे दिया करते थे और प्राइम मिनिस्ट्री में भी बॉस यकम से एक दो दिन पहले पे दे देते, ज़्यादा फ़र्क नहीं है।
Shaukat Aziz साहब, आपने अपनी उम्र का और अपने कैरियर का ज़्यादा हिस्सा बाहर गुजारा है, उसके बाद आप pakistan आए, पाकिस्तानियों को किस तरह का पाया आप?
हम्म, पाकिस्तानी लोग सिर्फ बातों के ही शेर हैं, प्रैक्टिकली ये कुछ भी नहीं। आप इसकी मिसाल मैं आपको यूँ दूँ, बातें करते हैं कि हम वतन के लिए जान दे देंगे, ज़रा सी चीनी महंगी हुई तो शोर करना शुरू कर दिया, रोना शुरू हो गए। ज़रा सी महंगाई बर्दाश्त कर नहीं सकते, वतन की खातिर जान क्या खाक देंगे? ज़रा सी भूख तो बर्दाश्त कर लें।
Shaukat साहब, मीडिया जिस तरह आजकल काम कर रहा है, जनरल साहब के दौर में काफ़ी आज़ादी हासिल हुई है, क्या देखते हैं जर्नलिज़म सही तरफ काम कर रहा है?
जर्नलिज़म की I always admire and appreciate journalism, that's why I am the prime minister of Pakistan.
नहीं, मैं जर्नलिज़म की बात नहीं कर रहा, मैं जर्नलिज़म की बात कर रहा हूँ।
लेकिन मैं जर्नलिज़म की बात कर रहा हूँ।
Shaukat Aziz साहब, जिस तरह सफाई का मसला बहुत ज़्यादा pakistan में कॉम्प्लिकेटेड होता जा रहा है, बीमारियां फैल रही हैं, स्पेशली डेंगू वायरस जो पिछले दिनों काफ़ी फैला है, हुकूमत क्या कर रही है उसके लिए?
No no Khalid, I totally disagree with you. हम पे पहले ही दुनिया में इतना शोर मचा हुआ है कि ये टेररिस्ट हैं और ये टेररिस्ट एक्ट्स करते हैं, इसलिए हमें उन डेंगीज़ को मारना नहीं चाहिए, बल्कि हम अपनी अपनी घड़ियों का हमें टाइम थोड़ा आगे कर लेना चाहिए, क्योंकि ये मच्छर अपने टाइम पे काटता है। तो जब मैं आपको मिसाल यूँ दूँ, मच्छर छः बजे निकलेगा अगर काटने के लिए, तो हमारे पास टाइम होगा आठ, हमने टाइम चेंज किया होगा, तो मच्छर खुद ही कंफ्यूज होके मर जाएगा।
सॉरी Shaukat Aziz साहब, आपको इंटरप्ट करूंगा। इस वक्त हमारे पास कॉल मौजूद है मौलाना फ़ज़लुर रहमान साहब की, मेरा ख्याल है यूके से लाइव है वो। जी मौलाना साहब।
हेलो, अस्सलाम वालेकुम ड्यूड।
वालेकुम अस्सलाम। आपको किसने बता दिया हम यहाँ पर आए हुए हैं?
अ, हमें तो सब कुछ पता चल ही जाता है।
एनीवेज, बड़ा अफसोस है कि लोगों ने झूठी अफवाहें pakistan में फैलाई हैं कि यहाँ लंदन में पब्स हैं, क्लब्स हैं, बार्स हैं, डिस्कोज हैं।
ये फैलाई हुई बात नहीं है, बल्कि ये तो मैं ख़ुद अपनी आंखों से भी देख चुका हूँ लोगों को जाते हुए पब्स में। ये आप साउथ हॉल और डाउन स्ट्रीट के दरमियान से जो रास्ता एक राइट पे निकलता है सिक्सटीन्थ एवेन्यू की जानिब से, तो बैक साइड पे सिक्सटीन्थ एवेन्यू के एक पाम ट्री है, उसके पीछे बिल्कुल एक पब बना हुआ है, बड़ा अच्छा फर्निश्ड पब है।
अच्छा, ठीक ठीक,
किसने कहा वहाँ पर कोई पब नहीं?
बस उसी पाम ट्री के पास खड़ा हूँ, यही पूछ रहा था। Thank you very much.
Hello hello मौलाना साहब, सर मेरे ख्याल कोई एड्रेस पूछना चाह रहे थे आप।
बस नजर आ गया, मैं वहीं खड़ा हूँ। बहुत शुक्रिया, पता लग गया।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
बहुत आपका शुक्रिया।
Shaukat Aziz साहब, जिस तरह पिछले दिनों जनरल साहब की किताब मार्केट में आई, आ, उसके अंदर कुछ चीज़ें इस तरह थी जो क्रिटिक्स का कहना ये कि उनको शाया नहीं होना चाहिए था। बुक के जो फैशन्स आ गए हैं, सब लोग अपनी बुक्स लिख रहे हैं, क्या कहते हैं आप? भी सुना इस प्रोसेस में है।
खुदा के लिए खालिद, मैं क्या लिख सकता हूँ? I don't have any option. मैं क्या लिखूँ? bank में डकैती के सात रास्ते, पैसे गिनने का आसान तरीका, क्रेडिट डेबिट डेबिट क्रेडिट। तेरे भाई के पास और कोई रास्ता नहीं है, तो इसलिए मैं बुक नहीं लिख सकता खालिद।
Shaukat Aziz साहब, एक कन्फ्यूजन जो आम आवाम के दिमागों में भी है और इनफैक्ट मेरे दिमाग में भी सवाल है कि टेररिज्म के अगेंस्ट हम अमेरिका के किस किस्म के दोस्त हैं?
टेररिज्म के अगेंस्ट हम अमेरिका के इस किस्म के दोस्त हैं। ओए असलम, भाग, तेरा अब्बा आ गया।
आ, मैं बिल्कुल समझा नहीं Shaukat Aziz साहब।
Simple logistic support, intelligence support, moral support, इस टाइप की सिंपल सपोर्ट्स हम अमेरिका की करेंगे।
हाँ जी Shaukat Aziz साहब, इंटरप्ट करूँगा एक दफ़ा फिर, और इस दफ़ा कॉल है चौधरी शुजात हुसैन साहब की, जो अगर ना ली गई तो आपके लिए मसला बन सकता है। जी चौधरी साहब।
हमें तुम्हारे बालो बाशू। अस्सलाम वालेकुम मेरी बंगाली चक्की।
अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम चौधरी साहब, कैसे हैं आप? और बहुत शुक्रिया आपका कॉल करने का।
पाँच पाँच सौ के जाली नोट ईद मुबारक वाले आए हैं, चाहिए?
बस सिर्फ आपका दस्ते शफ़क़त, मेहरबानी, आपकी आशीर्वाद चाहिए सर।
चलो फिर ये नोट मैं फाड़ देता हूँ ईद मुबारक वाले। एनीवेज यार, मतलब ये बांग्लादेश pakistan के ख़िलाफ़ इतनी बातें क्यों करता है? इस सवाल का जवाब दें। तमाम तर सवालात के नंबर मसावी हैं और दो मसाले कम से कम दें।
सर वेरी नाइस क्वेश्चन, और इसका जवाब तो शायद मेरे पास भी नहीं, and it's only disappointment for us and nothing else.
अच्छा, मैं क्या करूं, कुछ कर यार, मुझे दिखाओ ना।
Khalid, अब आप ये देखें कि हमने कितना अरसा कितना अरसा pakistan में, यानी कि अपने ही मुल्क में बांग्लादेश को रखा।
खालिद को क्यों प्रमोट कर रहा है,
कोई अपने मुल्क में रखता है किसी को? फिर हमने ये उनको अपना नाम तक दे दिया, मशरिकी pakistan, ताकि उनको बुरा ना लगे।
क्यों दिया?
कोई अपना नाम देता है किसी को?
हाँ ये बात सही है वैसे।
फिर भी मुझे समझ नहीं आती, आए दिन pakistan के ख़िलाफ़ बातें, आए दिन pakistan के ख़िलाफ़ बातें।
इसमें तो माशाल्लाह से आ, हमारे बॉस चौधरी साहब की भी बहुत कंट्रीब्यूशन थी। हालांकि बांग्लादेश में तो कोई चौधरी भी नहीं था।
Thank you यार।
बरादरी इज़म के तमाम बातों को किल करते हुए उन्होंने बांग्लादेश को इतना सपोर्ट किया। Anyways it's a very disappointment sir, मुझे भी बड़ा दुख है।
हाँ, मेरा ख्याल है this is not fair.
This is obviously not fair.
जी बहुत शुक्रिया चौधरी साहब आपका।
ओए हाँ शाबाश।
बहुत मेहरबानी sir, thank you.
Shaukat Aziz साहब, एक सवाल मैं सबसे अमूमन करता हूँ, अब आपके ख्याल में उसामा को अमेरिका किस तरह पकड़ सकता है या बुश किस तरह पकड़ सकता है?
हर तरीका तो उन्होंने अपना के देख लिया, everything is flop. The best way जो है वो ये है कि उसामा का बेटा बुश को किडनैप कर लेना चाहिए और फिर उसामा को फ़ोन करना चाहिए और बुश उससे कहे कि तुम्हारा बेटा मेरे कब्ज़े में है, अगर इसे ज़िंदा देखना चाहते हो तो अपने आप को कानून के हवाले कर दो और पैसे लेकर पुरानी टेकरी वाले गंगा मंदिर पे पहुंच जाना, और अगर तुमने पुलिस को बताने की कोशिश की तो हम तुम्हारे बेटे के टुकड़े टुकड़े करके कुत्तों को खिला देंगे। I think this is the best possible way that Amrish Puri told us.
अब, अब, अब लेकिन
एक बाकी बातें हम खालिद करते रहेंगे। आपने राबी पीरज़ादा का नया वीडियो देखा है?
हाँ सर, क्या, क्या
वेरी नाइस वीडियो,
जी बहुत अच्छा वीडियो है राबी का। आ, आ, आपको इंटरप्ट करूंगा शौकत साहब, एक छोटा सा ब्रेक लेंगे नाजरीन और उसके बाद वापस आते हैं।
she is genius.
Let's have a quick break. Ji welcome back Shaukat Aziz साहब, आपको इंटरप्ट करूंगा। <clears throat> यहाँ पर कॉल लेना ज़रूरी समझता हूँ। हमारे साथ मौजूद नहीं जी, राबी की नहीं, यहाँ पर <clears throat> कॉल है अरबाब ग़ुलाम रहीम साहब की।
राबी, राबी की कॉल ले लो ना।
आ, आप उन्हीं के सेक्टर से जीते थे मेरा ख्याल है, मतलब उनके हल्के से।
बिल्कुल, अरबाब बकरवाल रहीम साहब की मैं बहुत इज़्ज़त करता हूँ, अब करनी पड़ती है, उन्होंने सीट ना देते तो मैं बेसीटा ही रहता।
जी अरबाब साहब,
सलाम अलैकुम अदा शौकत साईं।
वालेकुम अस्सलाम अरबाब बकरवाल रहीम साहब,
अदा आज मैंने इतवार को जुमे की नमाज पढ़ी है और नमाज पढ़ के जिस वक्त घर आया हूँ तो मैं ये सोच रहा था कि इस सवाल का जवाब क्या होगा कि बड़ा भिखारी और छोटे भिखारी में क्या फ़र्क है। अदा आप बता दो, आप तो ज़्यादा पढ़े लिखे हो।
बहुत बहुत शुक्रिया बकरवाल रहीम साहब। I really respect you, क्योंकि आपने अपनी सीट मुझे दी, अगर ना देते तो मैं बेसीट ही रहता। आ, सीट की वजह से मुझे आपकी भी इज़्ज़त करनी पड़ती है। Anyways he had asked a very nice question. बड़ा सिंपल सा आंसर है बकरवाल साहब इसका। आ, छोटा भिखारी रुपया मांगता है और बड़ा भिखारी उसामा बिन लादेन को मांगता है।
कुछ टिपिकल सवालों से निकलेंगे। एक सवाल दिमाग में है, ऑफ कोर्स आप प्राइम मिनिस्टर हैं, बहुत मसरूफ़ आदमी हैं, फ़ारिग वक्त में कुछ खाना तो बनाते होंगे आप?
No, Zainab can't cook.
Shaukat Aziz साहब, जब अब प्राइम मिनिस्टर Shaukat Aziz और फाइनेंस मिनिस्टर Shaukat Aziz आपस में मिलते हैं तो किस किस्म की कंडीशंस होती हैं?
Very nice question. जिस वक्त फाइनेंशियल शौकत प्राइम शौकत से मिलता है तो that time is called prime time. और फाइनेंशियल शौकत कहता है अस्सलाम वालेकुम सर, प्राइम मिनिस्टर कहता है वालेकुम अस्सलाम, क्यों आए हो? सर कुछ फंड्स चाहिए थे आपसे, अभी उस दिन जो लेकर गए थे कहाँ खर्च किए बाकी पैसे? सर वो कुछ दोस्त मिल गए थे उनको। <laughs> Very interesting conversation.
Shaukat Aziz साहब, पूरी दुनिया ग्लोबल विलेज बनती जा रही है, लोग यही क्लेम करते हैं हर दफ़ा। मेरी नज़र में मैं कहता हूँ कि दुनिया ग्लोबल स्ट्रीट है, ग्लोबल विलेज बहुत आगे की बात है।
अच्छा, मैं कहता हूँ यानी आप अपने अंदर ही अंदर ख़ुद ही वज़ीर इत्तलाआत भी हैं।
नहीं, मैं अक्सर सोचता हूँ बीइंग अ
इसीलिए जो है ना बांग्लादेश तरक्की नहीं करता।
सर, लेकिन मैं पाकिस्तानी हूँ Shaukat Aziz साहब।
नहीं नहीं, लेकिन अप्रोच तो आपकी बंगालियों वाली।
Shaukat Aziz साहब, एक सवाल है मेरे दिमाग में और मे बी आम आवाम के दिमाग में भी हो, अ, क्या वो जो सारे लोग जो क्यूटी bank में काम करते हैं वो सारे pakistan के प्राइम मिनिस्टर बनेंगे?
नो, इम्पॉसिबल। आप पूछना चाहते हैं, खुल के पूछें।
मेरा मकसद ये कि थ्रू हमारा एक प्रोसीजर है, सियासत के थ्रू लोग आगे आते हैं, अपने आप को शो करते हैं, उसके बाद किसी लेवल पर आते हैं। एक बंदा बाहर से आके हमारे मुल्क का वज़ीर आज़म बन गया, कुछ बात समझ नहीं आती।
आई कॉन्फेस कि हज़ारों लोग क्यूटी bank के एम्प्लॉयज़ हैं, मगर हज़ारों इतने नेक नहीं हैं जितना Shaukat Aziz है। आ, मतलब I think आप ये पूछना चाह रहे हैं कि मैं मुल्क का वज़ीर आज़म कैसे बना।
जी, मेरा मकसद ये था कि किस तरह, क्या ऑफ़र थी?
हुआ यूँ खालिद कि एक रोज़ मैं अपनी ड्यूटी पे क्यूटी bank में मैं खड़ा था, तो सदर आ, उस वक्त जनरल साहब थे, वो लाइन में खड़े थे, उन्होंने गालिबन कोई बाईस सौ रुपये का चेक जमा कराना था। तो मेरी नज़र पड़ गई, मैंने कहा सदर साहब आप यहाँ, what a player. और उनको मेरी आओ भगत बहुत अच्छी लगी और वो इतना इम्प्रेस हुए मुझसे कि मुझे कहने लगे you want to serve Pakistan? मैंने कहा सर मेरे पास तो शेरवानी भी नहीं। कहने लगे हमारे पास भी वज़ीर आज़म नहीं, कोई बात नहीं। तो मैंने कहा ओके एज़ you wish. तो स्टार्ट में मैंने सूट से इब्तदा की वज़ीर आज़मी की, आहिस्ता आहिस्ता फिर पैसे जमा किए, फिर शेरवानी भी ले ली।
जी Shaukat Aziz साहब, मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूँगा।
इसमें शुक्रिया वाली तो कोई बात नहीं खालिद, मैं मुल्क का प्राइम मिनिस्टर हूँ और मैं कौम के साथ शेयर करना चाहूँगा कि मैंने प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद क्या सीखा।
छोटों से शफ़क़त, शुजाअत से मोहब्बत, बड़ों का एहतराम, बड़ों का एहतराम और बड़ों का एहतराम।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, <clears throat> Shaukat Aziz साहब हमारे दरमियान मौजूद थे। काफ़ी मसरूफ़ इंसान हैं, लेकिन ऑफ कोर्स उन्होंने हमें टाइम दिया। मैं दोबारा इनका शुक्रिया अदा करूँगा। आप देख रहे थे फोर एक्सक्लूसिव का live show. I think that's all for today.